Hello everyone, Welcome to PDF Guru Academy PDF Guru Academy के इस वीडियो में आज हम लेकर आए हैं आपके लिए अलहाबाद High Coat का जो paper चल रहा है उसके second shift का answer की तो अगर आपने भी अलहाबाद High Coat का paper दिया है और second shift में हैं तो उस answer की को आप match करा लेजीए तो चलिए शुरू करते हैं हम क्या-क्या question आये थे अलाहबध High-Code के SHIP2 के paper में questions देखते हैं तो question आया था कि कौन सा fiber golden fiber कहा जाता है तो इसका जो सही answer होगा, उसका सही answer होगा, jute होगा तो next question देखते हैं इसमें एक question आया था कि अंडमांड ऋरुसॉईपट दूभार दुभीव समों में अंग्रेजियो द्वारा निर्मित, सेलुलर जेल को निमलिखित में से किस नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर होगा काला पानी, इसका आप्सन होगा सेकंड, नेक्स्ट कोर्शन आया था, भारत में राजी सभा के पूर आवधी के सदर्शी को कितने बरसों के लिए चुन नेक्स्ट कोर्शन है, कोर्शन नमर फाइब, पानी पत की पहली लड़ाई किस बरस लड़ी गए थी, तो इसका जो आंसर होगा, पानी पत की पहली लड़ाई 1526 में लड़ी गए थी, इसका आंसर ये होगा, नेक्स्ट कोर्शन है, अतुल्य भारत किस संगठन की टैग ला बिहु का उत्सव मनाया जाता है तो इसका एंसर होगा इसमें से कोई नहीं मतलब कि ना तो बिहार में ना पंजाब में ना केरल में बिहु का उत्सव नहीं मनाया तो बिहु किसी दूसरी स्टेट का उत्सव है अगला देखते हैं हम लोग नेक्स्ट कोर्चन कोर्चन नमबर Q8 है कि बगदाद किस देश की राजधानी है तो बगदाद राजधानी है इराग की राजधानी है Q9 देखते हैं Q9 है पंचतंत्र किसने लिखा तो पंचतंत्र लिखा विशलू शर्मान इसका सही अंसर होगा विशलू शर्मा Next question देखते हैं Q10 question number 10 है सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम बताईए तो इसका सही अंसर होगा playing it my way मतलब की सचिन तेंदुलकर की जो आत्मकथा का नाम था वो था playing it my way question number 11 क्या आया था यह आया था कि महान अकबर के राज दर्बार के सदस बिर्बल का वास्तिविक नाम क्या था तो इसका सही अंसर होगा महेश दास मतलब की अकबर के दर्बार के जो सदस बिर्बल का वास्तिविक नाम था महेश दास अगला question है अंतराष्ट्रिय महिला दिवस कब मनाय जाता है तो इसका सही अंसर होगा आठ मर्च अंतराष्टी महिला दिवासे जो की आठ मर्च को मनाय जाता है कोश्चन नमबर 13 के आया था कोश्चन नमबर 13 ये था कि जिमनाष्टिक 200 चैलेंज कप 2018 में स्वड़ पदक जितने वाले पहले भारतिया का नाम बताई है तो इसका सही आंसर होगा दीपा करमाकर अगला कोश्चन हम देखते हैं कोश्चन नमबर 9 स्वड़ जनक बनाने के लिए नियाय का घंटा लगाने के लिए जाना जाता है मतलब की बेलाफ जस्टिस ये जो है इसका सही आंसर होगा जहांगीर मतलब कि यह जो answer जिन्होंने भी लगाया है यह होगा इसका अकबर नहीं होगा यह होगा जहांगिर मतलब इसका सही answer होगा जहांगिर next question है dash bits एक byte के बराबर होते हैं तो मतलब एक byte में 8 bit होते हैं तो इसका जो सही answer होगा option A मतलब कि 8 होगा एक भाइट में आठ बीट्स होते हैं कोश्चन नमर 16 देखते हैं कोश्चन नमर 16 है निमलखित में से किस भारतीय ने साहित में नोबल का पुरस्कार जीता तो जो इसका सही आंसोर होगा रविन्दरणाथ टैगोर इसका आंसोर होगा से रविद्नाट टाइगौर मतलब की रविद्नाट टाइगौर ने सहीत में नोबिल का पुरिसकार जीता है कि कोश्चन नमर 17 है वायरस के कारण ने उन में से कौन से बीमारी नहीं होती है तो इसका सची एंसर होगा है पेटाइटिस इसका अपने पेपर दिया अपने जो ट से ठीफ मैच करा लेजिए अगर आप मैच कर रहा तो आपका एंसर सही है अधरवाज आप गलत हो सकते हैं कोश्चन नमर 18 कोश्चन नमर 18 है कौन से बिकल्प सही करम दरसाता है जिसमें भारती सतंत्रता आंदोलन के दौरान यह घटनाए हुई तो जो इसका आप्शन होग 4321 मतलब कि मुस्लिम लिख का संगठन फिर उसके बाद जलियावला बाग हत्याकान चौरी चौराकान लाला लाजपतराय का निधन इसमें जो आप्शन होगा आप्शन सी करेक्ट होगा अगला कोश्चन है खिलारी खेल जोडी में से कौन से का गलत मिलन किया है साच्छी मल टेनिस से संबंदित नहीं गलत है मतलब कि साइना नेवल बैट मिंटन से है मिधाली राज क्रिकेट से संबंदित है दीपिका कुमारी तिरंदाजी से साच्छी मलिक टेनिस से संबंदित नहीं है गलत है तो इसका जो सही आंसर होगा होगा बी मतलब कि साच्छी मलिक टेनि इसके सासक को मुगल काल का स्वर्ड यूग कहा जाता है तो इसका जो सही आंसर होगा सहा जहां होगा मतलब कि सहा जहां के सासक को सासन को मुगल का स्वर्ड यूग कहा जाता है यह option अकबर नहीं होगा यह option होगा C मतलब कि सहा जहां आंसर होगा question number 21 आया था IES का पुरा रूप क्या है तो IES का पुरा नाम है पुरा रूप है Indian Administrative Service इसका option number B जोगा वो correct होगा आगे देखते हैं हम लोग फिर next question आया था Australia की राष्ट्रिय मुद्रा क्या है तो Australia की राष्ट्रिय मुद्रा है Australian dollar इसका नाम है Australian dollar नेक्ट कोर्ष्ट्बा humble भारत में सभी क्यांदरिय मंतियों को डैस द्वारा निउक्त किया जाता है मतलब कि सभी यों क्यांदरिय मंतियों भारत में ओव राष्ट्रबती द्वारा नियुक्त किया जाता है, इसका option number B सही होगा अगला question देखते है question number 24 question number 24 आया हुआ था dash की कमी से सूखा रोग हो जाता है तो इसमें क्या होगा vitamin D की कमी से सूखा रोग हो जाता है तो इसका जो आपसर number C होगा ओ और correct होगा अगला question देखते है और इस GS का last question था question number 25 आया था statue of liberty liberty dash में इस्तित है तो statue of liberty कहां इस्तित है साइंक तुराज अमेरिका में तो एक जो अलावाद high court में paper हुआ था उसमें shift tube के जो paper हुए थे उसमें ये GS के portion को cover किये हैं और सारे correct answer को हमने बताया है अगर आपने भी अलावाद high court का paper दिया है और shift है अगर आपने भी answer किया हुआ तो आप इस answer की से match कर लेजे ताकि अगर आपका match कर रहा तो आपके answer सही या निता गलत हो सकता है मैं अभी और questions के analysis कर रहा हूं उसका भी answer की आप आपको उपलप्त करा दूँगा तो तब तक देखते रहे है thanks for watching अगर जो तो आपके लेजे ताकि नहीं से गलत है जाराची आर्योता यहारी प्र invariant इंगी लाराचा की स्मुनें एक रिलाने की सिए मन solo रता हुआ है एको खुपत लिग मारच जिराची मन इन जो प्र satu सिए खी आफ है, तो ने जा है पए मेखने जो आजिजिक शाया न street कि लुग कता रहा कि भरा माईilt can multi स्टेट उन्ट मी मोरा चाया, कि कหนे कि इ्या आज दुगार के मिलाऊ आजिएू रvatकन रिच्छ घुगा डिलाइघ कहतilde B बहां कर दो कर दो आता हम उनाद को अना अधिता हैशा कर दुिता है यह है अल्स का मारे जाना होना। अबस्ट टर नग्सेस ये गार से आपका दो जो आपका इडारी लाओ को जो एका है